इस वीडियो में हम लोग एक जिलेश्य स्टॉक की बड़े बात करने वाले तो चलिए देख लेते हैं कौनसी है वो स्टॉक कहाँ पर आप लोग को एंट्री करने चाहिए और कहाँ पर बेच टार्गेट पॉइंट है उस स्टॉक का तब लोग देख सकते हो स्टॉक का नेम ह हायर हाई इसका पैटन मनाते एक बढ़्य ही दो बढ़ी तीन बढ़ा इक चॉर बढ़ ही ह ense का पैटन मना doing एक अच्छी कंपशल ए अघर आप लोग देखते हो तो ये जो इस बाड का रिस्टेंस ही या निकलके आता है आप लोग के सामने में ज्टॉक करूंगeles है तकि आप लोग को पता चले एक सगेंड यह इसके अराउंड निकल के आता है और यहां पे टैच होके यह कंपनी नीचे गिर गया इसके बाद का जो रेस्टेंस इरिया निकल के आता है वो निकल के आता है अगर यह स्टॉक अप लोग को कभी यह वैसे यह कंपनी हाड़ा इसका प यह इस level में मिलता है यह stock around 9 रुपिस के level में मिलता है तो आप लोग entry कर सकते हो लेकिन wait कर जाना जब यह stock नीचे जाएगा तब मत इस stock को उठाना क्यूंकि इस stock को buy करना जब यह stock नीचे जाएगा तब इसे buy मत करना क्या पता यह stock 6 रुपे तक की भी levels दिखा दे यह stock को कब buy करना है जब यह नीचे गिर के feed से उपर जाने के लिए rally पकड़ रहा है वो उस time पर आप लोग buy करके चल सकते हो stock को यह अगर मैंने 9 रुपे तक का level बोला कि यह stock 9 रुपे के level में buy कर लो जब यह stock नीचे जा रहा है 9 रुपे के level में buy कर लिए आप लोग और यह stock फिर से 6 रुपे के level में गिर गया तो वैसा नहीं करना है अगर आप लोग को लगता है नीचे गिरने के बाद जब यह feed से ज नहीं करना है जब यह downtrend खतम होंके feed से bounce back दिया कि जब उपर जाएगा आप लोग को confirm हो जाएगा कि यह stock उपर जा सकता है और 2-3 दिन लगातार से यह stock में अच्छे कासी volume के साथ उपर जा रहा है bounce back region से दब आप लोग उस region के असपास entry कर सकते हो उसका कोई fix point नहीं है मैं तो यह जो point है इसके around नहीं बोल रहा था कि 9 रुपिस के around आ सकता है company क्योंकि पहले बार भी आया है जो पहला high है उसके नीचे आया है उसके उपर feed trade करता था इसलिए मैं बोल रहा हूं कि 9 रुपिस के level में नहीं अगर सायद मान लो यह 11 रुपे के level में नीचा आया उसके आप लोगों को लगा कि 9 रुपे के नीचे की levels में मुझे मिल गया तो मैं इसे grab कर लेता हूं लेकिन यह नहीं करना किया पता वो stock 3 रुपे तक की level दिखा दे क्योंकि यह सब penny stock है आप लोगों को पता नहीं है कि कहां पे जाके यह stock रुखेगा किया पता यह stock अभी 9 रु से चोड़ दो रुपे महेंगा मिला लेकिन आप लोग लॉस नहीं करोगे मैं बार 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 बोलता हूं अपने वीडियो में की profit कम हुआ तो चलता है लेकिन loss नहीं होना चाहिए क्योंकि loss recover करने में दो गुना ज्यादा लुक्सान होता है loss पर एक बार हो गया ठीक है recover करन है वह वाला profit मतलब recovery का जो profit है अगर आप लोग नीचे एंट्री करते हो तो recovery करने के लिए कुछ नहीं रहता और आप लोग को profit होता वह वाला profit आप लोग दो profit मिस करते हो अगर आप लोग loss recovery के चक्कर में जाते हो तो एकदम confirm होने के बाद आप लोग trade लो इसलिए मैं बोल लोग loss में करोगे दो trade में अप लोग कर सकते हो हाँ 9 रुपे के levels और यह 8.50 के levels दिखा के फिर से bounce back हो गया अगर आप लोग 8.50 के levels में confirmation मिलते मिलते आप लोग 9.50 के levels तक हो गया तो मतलब यहां पर profit हो आप कि मैं 9 रुपे के level में घुजगा लेकिन 10 में से जो 8 trade है उसमे में अप लोग यह से फस सकते हो maximum trade में अप लोग 9 रुपे में तक घुज गया लेकिन क्या पता आप वो 90 पैसे का भी level दिखा दे तो चलिए financials देख लेते हैं और यह बात ध्यान रखना कि जब bounce back होगा तब आप लोग entry कर सकते हो और investing करने से पहले अपने financial advisor के साला जरू दूर ले यह रहा है एंसी का चार्ट पेनिस्वल और नेफ्टी रियाल्टी के अंदर गिरता है यह स्टॉक 13.5 तें 13.15 डूपीस के लेवल में 15,550 कॉंट्री पेंडिंग ओडर है हाई ता 13 पाइं यह तो लोग साक्रिट में आया है हाई ट्रेड का उतने कुछ करना नही है ट्रेड वैल्व अंली 19 लक्स का निकल गाता है क्योंकि लुट साक्रिता बहुत लोगों ने सेल नहीं कर पाया 148,191 कॉंट्री ट्रेड हुआ है से कुई डिवारी पोजिशन देख लेता है वो निकलके मतलब 100 परसंट ही होगा क्योंकि 90 परसंट लोगों ने तो 99 से भी बिजनेस ऑफ रियल एस्टेट डिवलपमेंट एंड इंकॉर्परेटेड डॉमिशिल्ड डॉमिशिल्ड इन इंडिया तो मार्केट कैप भी देख लेते है कंपनी का 367 क्रोर का मार्केट कैप है बुग वेलू 0.99 बुग वेलू की सबसे बहुत ही उपर मिल रहा है यह कुछ इसा कुछ है नहीं मुझे लगता है कॉंस में अरे बाप्ड है इतना सारा कॉंस होना ही था देखके पता चल गया कंपनी अज रिडियूस डेप वोटर होल्डिंग यह सब मतलब यह ठीक है लेकिन इससे ज्यादा कुछ फरक नहीं पड़ता कंपनी के बारे में अब तो कॉंस पर सकते हो तो पियर कंपरेशन में पेंस लिया लास्ट आता है मर्च कोटर के रेजल्ट ओ प्राइटिंग प्रॉफिट नाइंटीन क्रोर का सेल्स फिप्टी सीक्स क्रोर का एक्स्पेंस जोड़ दो यह कंपानी आप लोग अवर्ड कर सकते हो तो मतलब जितना ह कर सकते हो उतना ही अच्छा है क्योंकि फंडमेंटल यह कंपनी जीरो है पूरा जीरो हाँ एक मिल सकते है क्योंकि रिद्यूस डेब्ड वो इसमें मतलब मैं वह कर जाके पर ज्यादा धियान देता हूं प्रॉफिट एंड लॉस मैं छोड़ दो रिकोवर हुआ है लेकिन मा कंपनी लॉंग टाम के लिए तो छोड़ दो सुविंग ट्रेडिंग के लिए अगर आप लोगों मिलता है तो ग्रैब कर सकते हो क्योंकि एक हाड आई मतलब एक बहुत ही अच्छा बैटन बना रहा है कंपनी और एक बात यह देखो रिजर्व में ही पैसा नहीं है कंपनी क अगर आप लोगों को ट्रेड लेना है तो ले सकते हो लेकिन मैं काऊंगा अवाइट करके चल सकते हो आप लोग कंपनी प्रोमोटर्स ने होल्डिंग बढ़ाई है जैसे कि प्रोज में लिखा था डिया इसका भी होल्डिंग है इसमें डो परसेंट का तो पब्लिक में कौ को ना था है अजमें तो कुछ होल्डिंग है अभी नहीं यह कौन है महेष्ट्र किस्नगुपता सुमिता महेष्ट गुपता क्यों है पता नहीं लेकिन यह कंपनी फाइन्सेड जीरो है अगर आप लोग को स्विंग करना ए तो स्विंग ठेड लेकिया स्ट्रीक स्टॉप के साथ आप लोग निकल सकते हो stop loss निकल के आएगा वो निकल एडाउन मतलब जो एक सेकंड आप लोग को दिखा देता हो जो यह वाला लास्ट हाई था नाइन रुपिस का इसके बाद company rocket हुआ इसका जो लास्ट पॉइंट है वो stop loss आप लोग लगा के चल सकते हो लेकिन strict trading करना है अगर यह company कभी भी गीर सकता है क्योंकि कुछ भी अच्छा नियूज नहीं है company के बारे में फिर भी यह company उपर जा रहा है मतलब अप्वाइटर का गेम या तो कुछ तो चल रहा है जो हम लोग पता नहीं है तो इस वीडियो के लिए इतना ही अगले वीडियो में मिलता है अगर यह वीडियो अच्छे लगी तो लाइक ज़रूर करना thanks for watching keep supporting stay home stay safe till then bye guys अगर आप लोग कुछ भी stock के बारे में जानना है तो comment section में ज़रूर बगाना मैं वो stock को अपने वीडियो में ज़रूर कवर करू बाइग मैं जवांयं वीडरूर कर दोरूर का अगरूर के लग।